थेलो प्यारे बचो वेरिकिन मॉझनूरी वेरिकिन मॉझन इसके वाल्ट पेपर और स्कृरिं शेवर के बारे में जाना था आज हम जानेगे विndडोस के बारे में और आगज दोप्शन साइन उनके बारे में टेक्वा है उससे फ़रहे है चाहिए हुज नो CEO of Microsoft यह क्या है? CEO है किसके? Microsoft के और he confirmed, यह उने confirm किया है that Windows 7 जो Windows 7 है, will be more refined and compatible version of Windows Vista देख आए कि जो Windows 7 जो है Windows Vista के competition में है, यह उसे बहुत अच्छा version है उसके मुकाबले में अब कहता है Windows Color तो Windows Color का कहता है The Color of Windows Border Start Menu and Task Bar is changed by using this option तो Windows का Color जो है जैसे हम देखते हैं, नॉर्मली Color में समझे दिखाई देता हैं हम चाहते हैं कि वो Color हमारी इक्षान में सार वो चेंज हो तो उसको हम चेंज करने के लिए कौन-कौन सार के Color चेंज होगा तो Windows के Border Color चेंज होगा Start Menu का Color चेंज हो जाएगा और Task Bar जो सबसे नीचे पटी होती है इसके पर Start Button और ये Time Indicator यहां पर जो होती है, इसको हम बुरते हैं Task Bar तो इनका Color चेंज करने की बात है तो कैसे करेंगे? तो there are following steps to change the Windows Color Windows Color चेंज करने के लिए कुछ steps दिए गई है पहला है Right Click at the Empty Area on the Desktop and Click on the Personalize Option ठीक है? तो Personalize Option के हमने click करना है Next कहता है Click on Windows Color Windows Color Options के ओपर हमने click करना है जैसे हमने call किया था Windows वाल बीपर चेंज किया था तो वही राइट किलिक करके खाली एरिया में, ब्लैंक एरिया में हमने Right Click करके नीचे जाना है Personalize Option पर क्लिक करना है Personalize के बाद वहाँ पर जैसे डायलो बोक्स खुल जाएगा Personalize वाला उसके बाद हमने Windows Color पर क्लिक करना है Then हमारे पास तो third step है इस तरीके की एक slide आईगी हमारे सामने वहाँ से हमने क्या करना है किसी भी color को क्या कर लेना है Select कर लेना है ठीक है तो select कर लेना है हमने कोई भी Select रहने Color as per your choice And then Click on Save Change button उसके बाद क्या है यहाँ पर एक Save Change के नाम से बटन होता है बटटा So Save Change पर हमने क्या करना है Click करना है That's the color of Windows Of the computer Change as per your choice तो इस तरीके से हम क्या कर सकते है Color change कर सकते है Next one is Gadgets Gadgets क्या होते है यह होते थ्युचे परोग्राम होते है That प्रोवाइद Information and easy access to the Frequently'Useet । फूल सो फूल है यह जो थ्यूचे फूल से तूल सो बहुते है उनको यूज करने के लिए थ्यूचे बटटबूس को से तूल से रहने गेलेंडर में Clock है Camera Set Rig करंसी होती है, free headlines होती है, आज some of the Windows 7 gadgets, यानि कि Windows 7 में जो कुछ gadgets होते हैं, यानि किए क्लेंडर हमारे सामने आएगा, यानि क्लॉक दिखाई देगा, तो और ट्रॉक दिखाई देगी, वैदर यानि कि मोसम किस तरीके का, कैसा है, CPU, meter-based, CPU-based, पर हों हमें इंट आपर काम करें, कितना儿 काम कर रही है Yes escrorith ten आप इसको आड कैसे करते हैं इन गैजेट्स को आड करेंगे किस तरीके से करेंगे यह है there are the following step to add the gadgets इन गैजेट्स को आड कैसे करेंगे तो हमने वही right click करना है at the empty area किसी भी खाली अरिया भी desktop के आप desktop and the then click on gadget option तो जैसे हम click करेंगे यहां पर आपको दिखा देरा right click किया हमने तो निचे personalized option है उसके उपर gadgets यहां पर हमने click करना है gadgets के उपर यहां पर click करना है बटा तो जैसे हम यहां पर click करेंगे तो उसके बाद हमारा अगला option खुल जाएगा the gadget windows get opened तो next option किस तरीके का आएगा इस तरीके का हमारा gadgets आएगे यह यह gadgets आगे हमारे इनमें से किसी को पर भी हमने क्या करना है double click at the gadget that is to be placed on the desktop किसी को भी जैसे माने calendar है clock है CPU meter है currency है free headlines है picture puzzle है game होती है slide show होता है कुछ photos वगर आती रहती है इसमें चीज होती है weather है मोसम अभी किस तरीके अभी गरा में ठंडा है इस तरीके मोसम में पर जलता है और windows media है यानिके song वगर अगर आपका song ज्यादा होता है तो desktop के हम एक icon बाल लेते हैं gadget के रूप में ताकि हम उसके on the right side of the desktop तो यह gadget है desktop के right side में आ जाएगा अब यह कहता है here are some of the windows 7 gadgets ठीक है windows 7 वी कुछ गजट के बारे मता रहा है जैसी यह पहला है यह clock दिखाई दे रहा है तो it displays the time time दिखाता है clock style and its name can be changed by clicking the option ठीक है एक clock आपको normal style की दिखाई दे रही है तो इसको अपने इच्छा मुसर चेंज भी कर सकते हैं जो computer में style दे रहा है उसको अपने desire के मुसर को चेंज कर सकते हैं next आता है आपका slide slide show it show the continuous slide show of pictures on the desktop as its background तो जैसे इसकी background के आपने pictures दे रहा है one by one change होती रहती है next आता weather का weather में क्या करता है मैंने बताया अभी कि मौसम के बारे में जानकरी देता है कि मौसम किस तरीके का कैसा है it gives the weather information of any place around the world वे इस अनसार में कहीं से भी किसी प्लेस के आपको जानकरी लेनी है कि वहांका मौसम कैसा है तो आप इस option का use करेंगे next one इस आता है cpu meter it monitors performance of cpu cpu MR किस performance पे काम कर रहा है ठीके बिटा एक last size पे क्या करता है the shortcut key to create a new file is ctrl plus n shortcut key नहीं बता है किस के लिए new file बनाने के लिए ctrl plus n होती है ठीके बिटा इसको ध्यान से पढ़ेंगे कोई चीज नहीं समझ में आ रही है तो इसको समझेंगे